Everyone, welcome to Exam IQ. Exam IQ की इस वीडियो में जेएसएससी और जेपीएससी के लिए झारखंड GK का एक प्रैक्टिस सेट करते हैं। तो ये प्रैक्टिस सेट संख्या उन्नीस है। इससे पहले अठारह प्रैक्टिस सेट अपलोड हो चुके हैं। अगर नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं झारखंड GK का प्रैक्टिस सेट। इनमें से जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देर किए हुए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले पहले, आगे बढ़ने से पहले। तो चलिए शुरू करते हैं इस सेट का पहला सवाल। तो इस सेट का पहला सवाल क्या है? तो निम्नलिखित में से किस स्थान पर अंग्रेजों ने जलियांवाला बाग की तर्ज पर गोलियां बरसाई थी? तो डोंबरी पहाड़, कोकर, रांची, जमकोपाई। तो आंसर क्या है? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था सबसे पहले ये जान लीजिए। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था और हुआ कहाँ था? अमृतसर, पंजाब में। और इस हत्याकांड के लिए गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? जनरल डायर ने। लेकिन झारखंड में भी उन्नीस सौ उन्नीस से पहले ही जलियांवाला बाग हत्याकांड हो चुका है, उसी टाइप की घटना हुई थी। तो कहाँ हुई थी? डोमरी पहाड़ में। और डोमरी पहाड़ झारखंड के कौन से जिले में है? तो झारखंड के खूंटी जिले में स्थित है। तो इस घटना क्या थी? तो बिरसा आंदोलन के दौरान तो बिरसा गुट के जो विद्रोही इस पहाड़ी पर शरण लिए हुए थे, तो इस पहाड़ी को अंग्रेजों ने चारों तरफ से घेर लिया और सरेंडर करने को बोला था और उसके बाद अंधाधुंध गोली भी फायर किया था। इनमें से बहुत से लोगों की जान गई थी। तो ये झारखंड का जलियांवाला बाग था, डोमरी पहाड़। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आगे देखते हैं अब। तो किस जिले किले का निर्माण पूर्व मुगल शासक राजा मेदिनी राय द्वारा किया गया? यानी कि पूर्व मुगल शासक के समय में मेदिनी राय के द्वारा कौन से किले का निर्माण किया गया? पलामू किले, रोहतासगढ़ किले, शेरगढ़ किला या सिंदरा किला? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पलामू किले। तो पलामू किले का निर्माण मेदिनी राय द्वारा किया गया था। और मेदिनी राय मुगल काल के शासक थे, लेकिन झारखंड के कौन से वंश के शासक थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा झारखंड के चेरोवंशीय शासक मुगल मेदिनी राय ने पलामू किले का निर्माण करवाया था। आगे आप देख लेते हैं। तो अठारह सौ पंद्रह में एडवर्ड सेवंथ की स्मृति में किसका निर्माण कराया गया था? तो अठारह सौ पंद्रह में एडवर्ड सेवंथ की स्मृति में किसका निर्माण करवाया गया था? भगवा कुआं, तेलियागढ़ी किला, राजमहल या लीला? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? भगवा कुआं। और भगवा कुआं जो है झारखंड के कहाँ पे स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा साहिबगंज जिले में। तो साहिबगंज जिले में भगवा कुआं है, जिसका निर्माण कब हुआ था? अठारह सौ पंद्रह में। किसकी स्मृति में? अंग्रेज एडवर्ड सेवंथ की स्मृति में साहिबगंज में भगवा कुआं का निर्माण हुआ था। और तेलियागढ़ी का किला भी कहाँ पे है? आपको कमेंट करके बताना है, तेलियागढ़ी का किला झारखंड में कहाँ पे है।
आगे देख लेते हैं, तो ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता वह कौन नेता थे जिन्होंने झारखंड में एक राजनीतिक दल की स्थापना की थी? तो, तो ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता टीम के वह कौन खिलाड़ी थे जिन्होंने झारखंड में एक राजनीतिक दल की स्थापना की थी? ए के रॉय, जयपाल सिंह, विनोद बिहारी महतो या तो सीपी सिंह। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जयपाल सिंह। तो जयपाल सिंह ओलंपिक में स्वर्ण पदक विजेता टीम के खिलाड़ी भी रह चुके थे। तो जयपाल सिंह का संबंध कौन से खेल से था? हॉकी से था। और उन्होंने कौन से ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता था? तो 1928 के एम्स्टर्डम यानी नीदरलैंड में जो हुआ था ओलंपिक खेल, तो उस प्रतियोगिता में, हॉकी के प्रतियोगिता में भारतीय टीम ने स्वर्ण पदक जीता था। और हुआ कब था? 1928 में। कहाँ पे? एम्स्टर्डम नीदरलैंड में। और इस हॉकी टीम के कैप्टन कौन थे? जयपाल सिंह। आगे आप देख लेते हैं, तो किस खनिज का एकमात्र उत्पादक राज्य झारखंड है? तो कौन से खनिज का एकमात्र उत्पादक राज्य झारखंड है? तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? यूरेनियम और पायराइट, कोयला और यूरेनियम, अभ्रक और पायराइट, यूरेनियम और बॉक्साइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यूरेनियम, यूरेनियम, तो यूरेनियम तो कंफर्म है, लेकिन किसका एकमात्र उत्पादक है? यूरेनियम के अलावे पायराइट। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो यूरेनियम और पायराइट का एकमात्र उत्पादक राज्य भारत का झारखंड है। और पिछले सवाल में एक और पॉइंट की बात कर देते हैं जो प्रायः एग्जाम में पूछा जाता है। तो जयपाल सिंह का संबंध हॉकी से था। तो जयपाल सिंह का जन्म कब हुआ था? इसका जन्म 3 जनवरी 1903 को हुआ था। कब हुआ था? 3 जनवरी 1903। और निधन कब हुआ था? 20 मार्च 1970। और निधन कहाँ पे हुआ था? दिल्ली में हुआ था। और कौन सी बीमारी से? ब्रेन हेमरेज से। अब आगे देख लेते हैं, तो निम्नलिखित में किसे एशिया का सबसे बड़ा स्टील संयंत्र कहा जाता है? तो एशिया का सबसे बड़ा स्टील संयंत्र किसको बोला जाता है? Tata steel, Bokaro steel plant, Jindal steel plant या इनमें से कोई नहीं। तो इसका क्या हो जाएगा? बोकारो स्टील प्लांट। तो एशिया का सबसे बड़ा स्टील प्लांट कौन है? Bokaro steel plant. और बोकारो स्टील प्लांट को बनाने में कौन सा देश ने सहयोग किया था? और ये सवाल जेएसएससी और जेपीएससी में पूछा जा चुका है। तो इसका सही आंसर है सोवियत संघ। तो बोकारो स्टील प्लांट को बनाने में सोवियत संघ ने सहयोग किया था, जो एशिया का सबसे बड़ा स्टील प्लांट है। आगे आप देख लेते हैं, अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में वन एवं पर्यावरण राज्य मंत्री कौन थे? तो अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में वन और पर्यावरण राज्य मंत्री कौन थे? बाबूलाल मंडी, कड़िया मुंडा, सीपी सिंह या जयप्रकाश नारायण सिंह। तो इसका सही आंसर है बाबूलाल मंडी। तो बाबूलाल मंडी वाजपेयी सरकार में वन एवं पर्यावरण राज्य मंत्री थे और वहां से इस्तीफा देके जब 15 नवंबर उन्नीस दो हज़ार ईस्वी को झारखंड राज्य का गठन हुआ, उसके बाद झारखंड के मुख्यमंत्री बने थे। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो अटल बिहारी सरकार में वन एवं पर्यावरण राज्य मंत्री कौन थे? बाबूलाल मंडी। आगे देख लेते हैं, एक नस्ल नक्सली वारदात में किस स्थान पर बाबूलाल मरंडी के पुत्र अनूप मरंडी मारे गए थे? तो बाबूलाल मरंडी के पुत्र अनूप मरंडी एक नक्सली वारदात में मारे गए थे। जगह का नाम क्या था? तो इसका सही आंसर है चिलखारी। तो चिलखारी नरसंहार में बाबूलाल मरंडी के पुत्र अनूप मरंडी मारे गए थे, तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। आगे अब देखते हैं, झारखंड सरकार ने वर्ष 2012 को क्या घोषित किया था? तो झारखंड सरकार ने साल 2012 को क्या के रूप में घोषित किया था? हरित वर्ष, सेवा वर्ष, बिटिया वर्ष या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है झारखंड सरकार ने वर्ष 2012 को बिटिया वर्ष के रूप में घोषित कर रखा था, तो ऑप्शन सी सही है। और ये सवाल झारखंड शिक्षक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा जा चुका है। आगे देख लेते हैं, तो झारखंड के इतिहास में किस अभियान या आंदोलन में जर्मन बागा बाबा के गीत गाकर उसके समर्थक उनका आह्वान करते थे? तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, संथाल विद्रोह, टाना भगत आंदोलन या तो भारत छोड़ आंदोलन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो जर्मन बाबा के गीत कौन सा आंदोलन के दौरान गाया जाता था झारखंड क्षेत्र में? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, टाना भगत आंदोलन के दौरान जर्मन बाबा के गीत गाया जाता था। और टाना भगत आंदोलन हुआ कब था? तो इसका सही आंसर है उन्नीस सौ चौदह में। और किसके नेतृत्व में? जतरा उरांव या तो जतरा भगत के नेतृत्व में हुआ था उन्नीस सौ चौदह में। और यह शुद्ध गांधीवादी आंदोलन था जो अहिंसा पर जोर देता था। आगे देख लेते हैं, 2007 में जेल ले जाने के दौरान शिबू सोरेन के काफिले पर किस स्थान पर हमला हुआ था? तो दो हज़ार 2007 में शिबू सोरेन को कोयला घोटाले के मामले में जब जेल ले जाया जा रहा था तो इसको कौन से स्थान पे इसके काफिले पर हमला हुआ था? रांची, दुमका, चतरा या डुमरिया? तो इसका सही आंसर है डुमरिया, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। और शिबू सोरेन झारखंड के तीन बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं। आगे देख लेते हैं, अबरख की खानें कहाँ पाई जाती है? तो अबरख की खान कहाँ पे स्थित है? रांची, कोडरमा, बोकारो, धनबाद। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अबरख की खान जो है कोडरमा जिले में स्थित है। और कोडरमा को अबरख की उपलब्धता के कारण भारत की अबरख की राजधानी भी बोला जाता है, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। और झारखंड में प्रायः सबसे ज़्यादा कोडरमा पाया जाता है। इसके अलावा हजारीबाग और गिरिडीह में भी अबरख अधिक मात्रा में मिलते हैं। आगे देखते हैं अब, दीपिका कुमारी ने 2010 के राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीता था। उन्होंने कहाँ प्रशिक्षण दिया गया था? तो दीपिका कुमारी ने 2010 के राष्ट्रमंडल खेलों में गोल्ड मेडल जीता था, लेकिन उसे ट्रेनिंग कहाँ मिला था? Jharkhand Dhanurvidya Akademi, Tata football academy, Mechan Dhanurvidya Akademi, Tata Dhanurvidya Akademi. या तो टाटा फुटबॉल अकादमी देखिए तो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा। इसके बाद तीन ऑप्शन बचता है, लेकिन सही आंसर हो जाएगा टाटा धनुर्विद्या अकादमी। तो दीपिका कुमारी ने कहाँ पे ट्रेनिंग ली है? टाटा धनुर्विद्या अकादमी, ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। आगे अब देख लेते हैं, बेतला राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में स्थित है? तो बेतला राष्ट्रीय उद्यान कौन से जिले में स्थित है ये पूछा गया है। लातेहार, धनबाद, गुमला, दुमका। तो इसका सही आंसर है बेतला राष्ट्रीय उद्यान जो है लातेहार जिले में स्थित है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और बेतला राष्ट्रीय उद्यान वही उद्यान है जहाँ पे 1932 में पहली बार बाघों की गणना हुई थी। आगे देखते हैं, जमशेदपुर किस नदी के किनारे स्थित है? जमशेदपुर कौन से नदी के किनारे स्थित है? दामोदर, सोनरेखा, कोसी या गंगा? तो इसका सही आंसर है जमशेदपुर जो है सोनरेखा नदी के किनारे स्थित है, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। और सोनरेखा से एक एक्स्ट्रा क्या पूछे जाते हैं, सोनरेखा नदी निकलती कहाँ से है? तो रांची के नगड़ी क्षेत्र से निकलती है। और झारखंड की एकमात्र नदी है जो अपना जल स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिराती है, तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, झारखंड में बहने वाली दामोदर नदी को क्या कहा जाता है? तो झारखंड से होकर बहने वाली दामोदर नदी को क्या कहा जाता है? बंगाल का शोक, झारखंड का शोक, बिहार का शोक या इनमें से कोई नहीं? तो बिहार का शोक तो कोसी नदी को बोला जाता है, लेकिन बंगाल का शोक के रूप में दामोदर नदी जाना जाता है। और दामोदर नदी का एक अन्य नाम है देव नदी। और झारखंड की सर्वाधिक प्रदूषित नदी कौन सी है? दामोदर नदी ही, तो ऑप्शन ए इसका सही है। जमशेदपुर की स्थापना किसने की थी ये पूछा गया है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option B Jamshedji Nusserwanji Tata. Jamshedji Nusserwanji Tata के द्वारा जमशेदपुर शहर की स्थापना की गई थी। और कौन से साल स्थापना की गई थी? 1907 में। और कौन से नदी के किनारे? स्वर्णरेखा और खरकई नदी के किनारे। आगे आप देखते हैं, झारखंड के किस जिले में ऑटो अनुषांगिक उद्योग का संकेंद्रण है? तो झारखंड के कौन से जिले में ऑटो अनुषांगिक उद्योगों का संकेंद्रण है? रांची, पश्चिमी सिंहभूम, गढ़वा, लोहरदगा। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी पश्चिमी सिंहभूम में। नेक्स्ट अब देखते हैं, झारखंड में मना मनाया जाने वाला एक लोकप्रिय जनजातीय त्यौहार क्या है? दीपावली, होली, छठ, सरहुल। तो झारखंड में मनाया जाने वाला एक लोकप्रिय जनजातीय त्यौहार की बात की गई है, वो बताना है, तो इसका सही आंसर है सरहुल, ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। जब जनजातीय त्यौहार की बात की है तो सरहुल होगा। वैसे तो सभी त्यौहार झारखंड में मनाए जाते हैं, दीपावली भी मनाया जाता है, होली भी, लेकिन छठ, लेकिन सरहुल जो है जनजातियों का प्रमुख त्यौहार है, तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। <clears throat> आगे अब देखते हैं, तो झारखंड के किस जिले में अभ्रक की सबसे बड़ी खान स्थित है? तो अभ्रक की सबसे बड़ी खान झारखंड के कौन से जिले में है? तो इसे से मिलता जुलता सवाल देख लिए थे, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, कोडरमा जिले में। तोपचांची वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो तोपचांची वन्यजीव अभ्यारण्य कौन से जिले में स्थित है? धनबाद, बोकारो, हजारीबाग, गुमला। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए धनबाद में। तो तोपचांची वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? धनबाद।
और इस अभ्यारण्य के बीच में एक हरी पहाड़ी नाम की झील भी है। तो हरी पहाड़ी नाम की झील तोपचाची अभ्यारण्य के बीच में ही है, जो धनबाद जिले में स्थित है। आगे देख लेते हैं, जादूगोड़ा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो जादूगोड़ा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? यूरेनियम की खान के लिए। तो यूरेनियम की खान के लिए जादूगोड़ा प्रसिद्ध है। और झारखंड जो है यूरेनियम और पायराइट का उत्पादन करने वाला एकमात्र राज्य है। आगे देख लेते हैं, दामोदर द्रोणी निम्नलिखित में से किसके बीच द्रोणी बनाती है? तो दामोदर द्रोणी निम्नलिखित निम्नलिखित में से किसके बीच द्रोणी बनाती है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? रांची और हजारीबाग पठार के बीच में दामोदर द्रोणी बनाती है। तो ऑप्शन ए इसका सही है। तो उरांव, कोरवा और पहाड़िया का संबंध किस भाषा परिवार से है? तो उरांव, कोरवा और पहाड़िया जनजाति की भाषा परिवार का संबंध किस भाषा से है? तो इसका सही आंसर है द्रविड़ भाषा परिवार से। तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। और ये सवाल जेएसएससी और जेपीएससी में पूछा जा चुका है। आगे देख लेते हैं, मेथेन और पंचेत हाइडल पावर स्टेशन किस नदी पे है? तो मेथेन और पंचेत हाइडल पावर स्टेशन कौन से नदी पे है, ये पूछा गया है। खरकई, दामोदर, बराकर, स्वर्णरेखा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, बराकर नदी के किनारे। तो हाइडल पंचेत और मेथेन और हाइडल पावर स्टेशन जो है बराकर नदी के पर स्थित है। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और कौन से परियोजना के अंतर्गत बनाया गया है? तो डीवीसी परियोजना यानी कि दामोदर घाटी परियोजना के अंतर्गत निर्माण किया गया है। तो ये थे उन्नीसवां सेट में पूछे गए सेट्स में कुछ महत्वपूर्ण सवाल जो जेएसएससी और जेपीएससी के एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। Thanks for watching, मिलते हैं अगले सेट में।